नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का आज के इस बड़ी खबर में। बड़ी खबर की शुरुआत हम करेंगे raj thackeray से। जी हां, आखिरकार वजह क्या है कि मुसलमानों ने raj thackeray के आगे मुसलमानों ने raj thackeray के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। मुसलमान आखिरकार क्यों सड़कों पर raj thackeray के खिलाफ उतर गए हैं और सीधे तौर पर raj thackeray को कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। दरअसल मुस्लिमों ने raj thackeray के खिलाफ इसलिए मोर्चा खोल दिया है क्योंकि raj thackeray ने मुसलमानों को जो चुनौती दी थी उस चुनौती का भरपूर तरीके से जी हाँ जवाब देने के लिए मुस्लिम नेता तैयार हैं। मुस्लिम नेताओं ने सीधे तौर पर कह दिया है कि हम raj thackeray को छोड़ने वाले नहीं हैं, क्योंकि raj thackeray एक ऐसे नेता हैं जो सीधे तौर पर देश में भड़काऊ बयान दे रहे हैं, जिसका असर पूरे देश में दिखता नजर आ रहा है। सवाल तो ये भी बनता है कि भाई raj thackeray कौन होते हैं ये कहने वाले कि मस्जिद से लाउड स्पीकर हट जाना चाहिए। सवाल तो ये है raj thackeray को आखिरकार अधिकार किसने दिया है कि मस्जिद से लाउड स्पीकर को हटाया जाए। दरअसल मौजूदा समय के अंदर जो हालात हैं वो सीधे तौर पर ये इशारा कर रहे हैं कि देश जो है वो संविधान से चलता है। देश में संवि-, देश के संविधान में सबको अधिकार दिया गया है, हर धर्म के लोगों को अधिकार दिया गया है। लेकिन कहीं ना कहीं जिस तरह से raj thackeray जो हैं वो लगातार, आ, सरकार के खिलाफ बात कर रहे हैं, मुसलमानों के खिलाफ बात कर रहे हैं, ऐसे में मुस्लिमों की तरफ से जो मोर्चा raj thackeray के खिलाफ खोला गया है उससे माहौल बिगड़ता नजर आ रहा है। कहीं ऐसा ना हो कि raj thackeray के खिलाफ अगर मुसलमान सड़कों पर उतर आए तो इसका बड़ा नुकसान raj thackeray को उठाना पड़े। हालांकि मुस्लिम नेताओं की तरफ से लगातार ये कहा जा रहा है कि हमें एकजुट होना चाहिए, आज वक्त एकजुट होने का है और लगातार मुस्लिम जिस तरह से एकजुट होते नजर आ रहे हैं, इससे सीधे तौर पर महाराष्ट्र के हालात खराब होते नजर आ रहे हैं। हालांकि देखना होगा महाराष्ट्र की स्थिति कैसी कुछ दिखती नजर आएगी। लेकिन यहाँ पर, आ, देखिए नवनीत राणा के खिलाफ जब से कदम उठाया गया है तब से raj thackeray की भी बोलती बंद हो गई है। raj thackeray एक समय में जिस तरह मुसलमानों को लेकर बात कर रहे थे, raj thackeray एक समय में जिस तरह से मुसलमानों को खुली चुनौती दे रहे थे, ऐसे में अब माना जा रहा है कि उन्हीं raj thackeray के खिलाफ बड़ा कदम उठाया जा सकता है, उन्हीं raj thackeray के खिलाफ, अ, मुसलमान जो है वो बड़े स्तर पर आगे आ सकते हैं। हालांकि देखना होगा कि क्या वाकई मुसलमान अगर raj thackeray के खिलाफ सड़कों पर उतर जाते हैं तो इसका बड़ा नुकसान देखने को मिलेगा। लेकिन कहीं ना कहीं मौजूदा समय के जो हालात हैं वो सीधे तौर पर ये बता रहे हैं कि एक और जहां पूरे देश में हिंदू मुसलमान हो रहा है, वहीं इसका सीधा-सीधा जो श्रेय है वो सत्ता पक्ष से जोड़ा जा रहा है। यानी कि सत्ता पक्ष जो है वो कहीं ना कहीं हिंदू मुसलमान कर रही है, सत्ता पक्ष हिंदू मुसलमान करके लोगों को भड़काने का काम कर रही है, जिससे नुकसान हो रहा है। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।